ये है आपकी ओएमआर शीट और बस यही एक पन्ना डिसाइड करता है कि आप प्रीलिम्स में क्वालिफाई हैं या नहीं क्वालिफाई हैं। लेकिन आज उससे पहले हम इनके बारे में बात करेंगे। क्या है ये? These are few common mistakes which we do while filling the OMR sheet और दी स्कैनेबल अटेंडेंस लिस्ट। इसको हम ये लिस्ट भी कहते हैं, अटेंडेंस लिस्ट भी कहते हैं। अभी इसका बहुत इंपॉर्टेंट वैल्यू मैं आपको बता रहा हूं। सो, देखिए, हमारी तैयारी बहुत अच्छी होती है, नो डाउट, इसीलिए हम कहते हैं कि रिजल्ट पे मत फोकस करो, सिर्फ रिजल्ट पे, क्योंकि अपने कर्म पे, अपने काम पे ध्यान रखो, अपने वर्क पे ध्यान रखो, फोकस करो तो चीजें ठीक होंगी, ठीक है। तो हम अपने वर्क पे ध्यान रखते हुए इस पेपर को भरते समय भी बहुत सारी चीजें हम ध्यान में रखेंगे, जैसे कि एक एक स्टेप करके हमने बताया है। आपकी पढ़ाई बहुत अच्छी है, आप बहुत अच्छा कर रहे हो and trust me you will make it. अगर आपकी पढ़ाई अच्छी नहीं है तो फिर आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी पढ़ाई अच्छी है तो आपको टेंशन लेने की और भी जरूरत नहीं है, ठीक है। तो फिर ये उनके लिए है जिनकी पढ़ाई बहुत अच्छी है, साल भर मेहनत की है, अच्छे से तैयारी की है। तो बस ये लास्ट में मार्केट से आप जाके ओएमआर शीट लेके आ जाइए, ठीक है। ऑनलाइन मत ट्राई करिएगा क्योंकि देना आपको ऑफलाइन ही है, सेंटर में। एक दिन लगे, दो दिन लगे, कहीं से मंगवा लीजिए, हर जगह अवेलेबल है ओएमआर शीट, उसको मंगवा लीजिए। जब आप मॉक टेस्ट दे रहे हो तो इसी पे दो, प्रैक्टिस करो इसी पे, और कोशिश करो पंखा बंद करके दें, ठीक है, पंखा बंद करके दें, किसी दूसरे टेबल चेयर पे बैठ के दें। ऑलराइट, अब हम शुरू करते हैं मिस्टेक, कॉमन मिस्टेक्स हम लोग क्या करते हैं ओएमआर शीट पे। उससे पहले all the very best for your prelims examination and amazing, great, ठीक है। चलिए, ये हमारी ओएमआर शीट है, ठीक है, दिख रहा है साफ साफ। ऑलराइट, ये है एरर। अब एरर क्या होता है, आपको जो है सेट ए मिला है, let's see, set ए मिला है, आपने गलती से सेट सी लिख दिया, आपने गलती से सेट सी लिख दिया, या आपको सेट बी मिला है, आपने गलती से डी यहां पे मार्क कर दिया। तो आपको ये मार्क करना बहुत इंपॉर्टेंट है, वरना खत्म, सब खत्म हो जाएगा आपका। ये जो स्कैन करेगा मशीन वो ए के हिसाब से करेगा और आपने भरा है डी, आपको मिला था ए और आपने भर दिया है डी। तो सेट का इंपॉर्टेंस याद रखिएगा, ठीक है। एनकोडिंग डन, अब यहां पे क्या हुआ है, encoding book list series by candidate served A candidate to A, ठीक है। अब यहां पर कुछ भरा ही नहीं है। बुक लिस्ट कौन सी है, बुक लिस्ट आपको पता मिल जाएगा, encoding not done by candidate, ठीक है, ये रीजन आ जाता है, ठीक है। तो आपको भाई जो सीरीज वहां पे लिखना होता है, ठीक, ए बी सी डी क्या होता है ये सब मेंशन करना पड़ता है आपको।
दूसरा कि भाई encoding subject code and roll number, आपने रोल नंबर तो यहाँ ठीक लिख दिया है अपना कि zero eight two three five six जो भी है फोर, आपने यहाँ ठीक लिख दिया, लेकिन यहाँ गोला करने में यहाँ पर आप गड़बड़ कर दिए तो फिर दिक्कत हो जाएगी, तो फिर ये पूरा का पूरा कट जाएगा और आपकी अटेंडेंस खत्म हो जाएगी, मतलब आप आए ही नहीं थे, ठीक है। तो जो आप भाई बुकलेट वगैरह ले रहे हो, ठीक है, कॉपी की जो बुकलेट रहे जो भी रहेगा जीरो टू ये सब एकदम मैच करके आराम से इत्मीनान से, कोई हड़बड़ी नहीं है, आराम से रखिएगा, पांच मिनट में कुछ नहीं होने वाला आपका, कुछ भी नहीं, ठीक है, आराम से इसको भरिएगा। ऑलराइट, अब आते हैं तीसरे पे। तीसरे पे हमारा marking writings on the prohibited, basically in areas पे। अब ये क्यों लिखा है, बहुत सारे लोग करते ही होंगे ना, बहुत सारे लोग लिखते ही होंगे इस एरिया में, इस एरिया में, अरे सर कट गया, काट देते हैं, ये नाम लिखा, अरे सर गलती हो गई, नाम काट दिया। इन एरिया में मत लिखना भैया, जो ओएमआर शीट होती है हमारी, ये एरिया में प्रोहिबिटेड है ये पूरा, ठीक है, ये नहीं लिखना है। ब्लैक बॉल पेन यूज करनी है, black blue, black blue, ball pen black blue, that is it, ठीक है, ब्रांड वगैरह आप देख लेना। अब आते हैं दूसरे पार्ट पे। ये ये बहुत लोग, मैंने भी गलती की है और बहुत ब्लंडर हो चुका है, मेरे तो पसीना निकल रहे थे, पसीने की वजह से मेरा ओएमआर मतलब दो तीन एक ही में मिल गए थे, गलत हो गया था, ठीक है। Candidate should encode bubbles completely, क्योंकि ये स्कैन करेगा तो बबल्स को कंप्लीटली, और ये सिर्फ और सिर्फ प्रैक्टिस से आ सकता है। पहले ही इसको लीजिए, मॉक टेस्ट लगा रहे हैं तो पूरा बबल भरिए, क्योंकि कोई मैनुअली इसको जाके आपका आंसर कितना सही कितना गलत नहीं होगा, ये मशीन में जाएगा, मशीन में ये अपने आप स्कैन कर देगा। अगर आपने गोला सही से नहीं भरा है तो फिर आपको गोला मिल जाएगा उस पूरे के पूरे प्रश्न में, ठीक है। आधा अधूरा गोला मत भरिएगा, इत्मीनान से आराम से भरिएगा, वरना आता आता क्वेश्चन का मार्क्स नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। ये है हमारी ये पूरी अटेंडेंस लिस्ट स्कैन करके आती है। इसका यहाँ पे होने का ये मतलब है कि हम नाम वगैरह बहुत अच्छे से भरेंगे, राजशेखर नाम है अच्छे से भरेंगे, पता अच्छे से भरेंगे, तो घोच पोच करके नहीं भरेंगे कि एक ही में मिल जाए। ऑलराइट, तो हमें इस तरीके से नीट एंड क्लीन काटना नहीं है, आराम से भरना है, इसीलिए ओएमआर शीट है, इसको आप जितना मन करिए उतना काटिए पीटिए फाड़िए, लेकिन प्रैक्टिस करिए इस पे। ऑलराइट, अब आता है हमारा सबसे इंपॉर्टेंट सिग्नेचर का, ठीक है। तो आपके पास तो खैर इन्विजिलेटर एग्जामिनर होते हैं, ठीक है, वो आपको गाइड कर देंगे, लेकिन आप अपना भी ब्रेन यूज करिएगा। ऐसा नहीं कि नहीं वो बोल रहे हैं तो आ, सब ठीक ही होगा, कभी कभी गलती हो जाती है, ठीक। तो आप अपना भी ब्रेन यूज करिएगा। जैसे कि यहाँ पर साइन मांगा गया है किसका, कैंडिडेट का साइन मांगा है, लेकिन यहाँ पे कैंडिडेट ने साइन नहीं किया है। जैसे यहाँ पे कैंडिडेट ने साइन किया है खुशी यादव, यहाँ पे साइन नहीं किया है, ठीक है। Entry made at wrong place और correct place designated for entry for details of the candidate, alright. ये कहीं और इन्होंने साइन कर दिया है और मांगा कहीं और था, ठीक। तो जहां लिखा रहेगा कि एग्जामिनी का मतलब आपका, ठीक है, एस्पिरेंट का, आपका जो एग्जाम दे रहा है आपका, आप एग्जामिनर में मत भर दीजिएगा, पिताजी में मत भर दीजिएगा, कुछ भी ऐसा हो तो नहीं भरना है आपको, ठीक है। ये देखिए यहाँ पर इनको निरीक्षक अपना साइन कर दिए हैं यहाँ पर, ठीक है। जो इन्विजिलेटर हैं उनकी जगह पर इन्होंने साइन कर दिया है, तो इन्विजिलेटर कहाँ साइन करेंगे। ये देखिए सब काट दिया है, ये काट के, ये काट के, सेट ए, सब कुछ काट वाट दिया है, है ना। तो correct place as designated for entry of detail of the candidate, ये है सही जगह कैंडिडेट की डिटेल भरने के लिए, entry made at the wrong place, ठीक। तो कुछ इस तरीके की बातें हैं, आप ध्यान में ज़रूर रखिएगा। और इत्मीनान से पेपर मिलेगा, पहले पेपर पढ़िएगा आप, पेपर पढ़ने के बाद उस आप उठाइएगा, धीरे धीरे चीज़ें पेन से गोला करिएगा, इंफॉर्मेशन लिखिएगा, अपना नाम लिखिएगा। तो हमको आता सब कुछ है, हम सब कुछ कर लेते हैं, कोई तो प्रॉब्लम नहीं होती है। लेकिन प्रॉब्लम कहाँ आती है, हम तो घबराने लगते हैं, टेंशन होने लगती है, एंग्जाइटी होती है, स्ट्रेस होता है। तो इसको बहुत, और आप एक यूपीएससी एस्पिरेंट है तो आपसे एक्सपेक्टेड है कि आप थोड़ा सा काम डाउन रहिए, ठीक है। आपकी लड़ाई आपसे है, ठीक है। बहुत सारे लोग हैं जो कि पीछे मुड़ के दौड़ते हैं, पीछे मुड़ के और आगे दौड़ते हैं, पीछों को देखते हैं, वो लोग गिर जाएंगे, लड़ जाएंगे और नहीं पहुंच पाएंगे। आपको सिर्फ और सिर्फ सीधे देखना है, सिर्फ सीधे देख के दौड़ना है, अपने आप से आपकी लड़ाई है, ठीक है। तो आपको पीछे मुड़ के नहीं दौड़ना है, सीधे देख के दौड़ना है। और ये सारे मतलब जो Common Mistakes है वो नहीं करनी है आप लोगों को, है ना। साथ ही साथ मैं आप लोगों को एक और चीज़ बता देता हूँ यहाँ पे, सिविल सर्विसेज जो हमारा एग्जामिनेशन के पर्सपेक्टिव में आ, ये ये हमारा तो यूट्यूब चैनल है बेसिकली adda247, ठीक है, adda247, यहाँ पे IAS, ठीक है। आप लोग इसको ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जैसे ही आप लोग चैनल को सब्सक्राइब करेंगे तो जितने भी प्रीलिम्स के आंसर कीज होंगे, एनालिसिस होगी, सब कुछ इसी पर आएगा। तो आपको यहाँ पर सब्सक्राइब करना है वीडियो को, ये है, ठीक है, ये सब्सक्राइब है, मैंने सब्सक्राइब कर लिया है। और यहाँ से आके फिर आपको बेल नोटिफिकेशन दबा लेना है, ठीक है। तो लाइव हो गया या पॉडकास्ट हो गया या फिर हमारी प्लेलिस्ट हो गई या वीडियोस हो गए, सब कुछ यहीं पर आएगा आपके लिए, ठीक है। चलिए, बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का, thank you so very much and all the very best. कोई भी कंफ्यूजन होगा ओएमआर शीट से रिलेटेड, कमेंट में जरूर मेंशन कर दीजिएगा, we will be there to help you. मैं सिद्धार्थ सिंह साइनिंग ऑफ।